नमस्कार, मैं हूं आशीष चित्रांशी और आप देख रहे हैं the Newslauncher. Phalodi का सट्टा बाजार, भाजपा का बिखरा बाजार यानी उजड़ा बाजार, नड्डा की वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग और पर्यवेक्षकों का हवाई जहाज, इन सब पर नजर डालें तो राजस्थान इस समय पूरे देश में सबसे गर्म राज्य है। ठंडक कितनी भी बढ़ रही हो, राजस्थान की गर्मी कम होने का नाम नहीं ले रही है। इस वीडियो में हम आपको फलौदी के सट्टा बाजार में कौन से चेहरे चमक रहे हैं, उन चेहरों का भाव बताएंगे। उन चेहरों के चक्कर में भाजपा के उजड़े बाजार में कौन नए दुकानदार नजर आ रहे हैं वो भी बताएंगे। ऐसा पहली बार क्यों करना पड़ा कि विधायक दल के साथ भाजपा के राष्ट्रीय अध्यक्ष जेपी नड्डा वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग पर आने को मजबूर हो गए, इसकी भी पड़ताल करेंगे। और कहां रह गए हैं पर्यवेक्षक, इसकी भी पड़ताल करेंगे। शुरुआत सट्टा बाजार से करते हैं। फलौदी का सट्टा बाजार जो चुनावी नतीजों में औंधे मुंह गिर पड़ा था, उस सट्टा बाजार में एक बार फिर रौनक है और ये रौनक भाजपा के अंदरूनी घमासान की वजह से है। वक्त गुजर चुका, सप्ताह भर होने को है, लेकिन मुख्यमंत्री का चेहरा आज भी साफ नजर नहीं आ रहा है। धुंध जमी हुई है और इस धुंध में सट्टा बाजार फिर से जगमगा उठा है। लेकिन इस जगमगाहट में नाम तलाशेंगे आप तो पहला नाम है vasundhara raje scindhia का। सट्टा बाजार में महारानी का भाव सबसे दमदार है। सट्टा बाजार में जिसके नाम पर सबसे कम कीमत लगती है वो नाम सबसे मजबूत होता है। और सट्टा बाजार में मुख्यमंत्री पद के लिए vasundhara raje के चेहरे पर अभी भाव चल रहा है सवा रुपया, सवा रुपए मात्र। दूसरे नंबर पर इस सट्टा बाजार में बाबा बालकनाथ हैं, बालकनाथ योगी। लेकिन योगी का भाव वसुंधरा के मुकाबले बहुत कमजोर है, ढाई रुपए का भाव है, यानी आधे का अंतर है। ढाई रुपए के भाव पर बालकनाथ हैं। तीसरा नाम जिसकी चर्चा सामान्य तौर पर चैनलों पर नहीं हो रही है, लेकिन सट्टा बाजार में उनका नाम भी दौड़ रहा है, ओम बिरला। ओम बिरला तो वैसे भी जब लोकसभा में स्पीकर की चेयर पे रहते हैं तो चर्चित होते हैं, उनके वीडियोज यूट्यूब पर लगते हैं।
भक्त तालियां बजाते हैं। महुआ मोइत्रा के निष्कासन के बाद भी बिरला साहब ट्रेंड कर रहे थे एक्स पर। तो बिरला साहब फलौदी के सट्टा बाजार में भी मौजूद हैं और उनका रेट है तीन रुपये तीस पैसे। एक और नाम है जो नाम मेन स्ट्रीम मीडिया में नजर नहीं आ रहा है, नाम है अश्विनी वैष्णव का। लगातार ट्रेन हादसे हो रहे हैं, उड़ीसा से लेकर उत्तर प्रदेश और बिहार तक आए दिन। अब तो हालांकि चर्चा नहीं होती चैनलों पर, क्योंकि ट्रेन हादसों पर चर्चा करना शायद राष्ट्र के अविरल विकास में बाधा बन जाए, इसलिए अब हादसों पर, ट्रेन हादसों पर चर्चा नहीं हुआ करता। दौर गुजर चुका जब ट्रेन हादसों पर पूरे पूरे दिन चर्चा करते थे। लेकिन वही रेल मंत्रालय संभालने वाले अश्विनी वैष्णव इस फलौदी के सट्टा बाजार में सीएम पद की रेस में चौथे नंबर पर हैं। पांच रुपए साढ़े पांच रुपए के आसपास इनका भी भाव चल रहा है। अब इस भाव के बीच में कईयों के भाव बिगड़ रहे हैं और कईयों के भाव बनते नजर आ रहे हैं। पुराने नामों के बीच में नए नामों की सुगबुगाहट होने लगती है, लेकिन जब दिल्ली में वसुंधरा के बारे में चर्चा होती है तो चेहरा उतर जाता है, चेहरे पर सिकन आने लगती है। लोग कहते हैं वसुंधरा से निपटना इतना आसान नहीं है, दिल्ली में डेरा डालकर बैठी है। वसुंधरा के चक्कर में तो शायद मोदी जी को भी नींद ना आ रही हो, क्योंकि वसुंधरा के स्वभाव को जानने वाला ये जानता है कि वसुंधरा से टकराने में फायदा होगा या नहीं होगा, लेकिन नुकसान तय है। राजेंद्र राठौड़ इसके साक्षी हैं, चुनाव हार के बैठे हैं। अब बात करते हैं वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग की। एक वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग होती है। भाजपा के इतिहास में बताया जा रहा है कि कभी राष्ट्रीय अध्यक्ष विधायकों के साथ, जो नव निर्वाचित विधायक है, विधायक दल के साथ वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग से बातचीत करें, शायद ऐसा हुआ नहीं है भाजपा के इतिहास में। लेकिन मजबूरी देखिए, नड्डा साहब क्या मोदी जी का संदेश लेकर के गए थे या विधायकों को क्या बताना चाहते थे? सरकार गठन नहीं हुआ, कहा जा रहा है कि वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग पर जो विकसित भारत यात्रा निकल रही है, विकसित भारत संकल्प रथ, उसके बारे में चर्चा कर रहे थे। जहां मुख्यमंत्री नहीं चुन पा रहे हैं वहां विधायकों से विकसित भारत संकल्प रथ के बारे में चर्चा हुई होगी क्या? यह सवाल आपसे है। आप सोचिए कि ये वक्त जहां मुख्यमंत्री नहीं तय कर पा रहे हैं वहां विकसित भारत संकल्प रथ की चर्चा कैसे होगी? तो आखिर वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग पर आने की मजबूरी क्यों पड़ी? ऐसी क्या मजबूरी हो गई?
और ये मजबूरी समझना है तो इस मजबूरी को जोड़िए। तीन पर्यवेक्षक नियुक्त किए गए। पर्यवेक्षकों की नियुक्ति को अब तक करीब 36 घंटे गुजर चुके होंगे। राजनाथ सिंह केंद्रीय रक्षा मंत्री, राज्यसभा सांसद सरोज पांडे और विनोद तावड़े BJP के महासचिव, राष्ट्रीय महासचिव, इन तीनों को पर्यवेक्षक नियुक्त किया गया था। और चर्चा उसी समय से थी कि शनिवार को ये पर्यवेक्षक पहुंचेंगे और शनिवार शाम होते होते विधायकों के साथ बैठक होगी। लेकिन शनिवार गुजर चुका, राष्ट्रीय अध्यक्ष ने शनिवार की देर रात रात आठ, सवा आठ बजे के बाद वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए बातचीत की, चर्चा की, लेकिन तब तक पर्यवेक्षकों का जयपुर की धरती पर कोई अता पता नहीं था। हो सकता है अब चार्टर्ड विमान लैंड करे जयपुर में और उससे रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह, विनोद तावड़े और सरोज पांडे निकले। हालांकि रविवार को भी अब विधायक दल की बैठक नहीं होने की ही खबर है और जानकारी जो मिली, देर रात जानकारी जो हमें मिली, उस जानकारी के मुताबिक अब सोमवार यानी 11 तारीख को विधायक दल की बैठक होगी। आखिर विधायक दल की बैठक भी टलती जा रही है और ऊपर से कुछ नेता कह रहे हैं कि जो हमारा तरीका है, प्रक्रिया है, वो हम प्रक्रिया पालन कर रहे हैं। हम लोगों ने तमाम राज्यों में और खासकर मोदी जी के राज में, मोदी युग में तो तमाम राज्यों में BJP की सरकारों को बनते देखा है। ऐसी लंबी प्रक्रिया तो वहां भी नहीं देखी जहां पर विधायकों को गुजरात और गुजरात से असम ले जाकर के दूसरे दल के विधायकों को बैठाना पड़ा फार्म हाउस में और five star seven star hotels में, वहां भी इतनी प्रक्रिया नहीं देखने की, की नौबत आई। और जहां पर पूर्ण बहुमत, स्पष्ट बहुमत के साथ भारतीय जनता पार्टी को सरकार बनाना है, वहां पर यह प्रक्रिया कुछ ज्यादा ही लंबी क्या नहीं हो जा रही है। आप महाराष्ट्र याद कर लीजिए, शिंदे को याद करिए, एकनाथ शिंदे, महाराष्ट्र से गुजरात, गुजरात से हवाई जहाज उड़ा गुवाहाटी, और सब कुछ होने के बाद फिर सारी प्रक्रिया गुजरात और असम में हुई, मुंबई पहुंचने के बाद प्रक्रिया नहीं हुई। लेकिन यहां पर 115 पर प्रक्रिया, मध्य प्रदेश में रिकॉर्ड तोड़ जीत पर प्रक्रिया, और मामा हर जगह कह रहे हैं कि मोदी जी को 29 सीट जितानी है, ध्यान रखिएगा। अब वो मतदाताओं को कह रहे हैं या मोदी जी को बता रहे हैं कि 29 सीट जीतनी है, ये ध्यान रखना। मोदी जी को ध्यान दिला रहे हैं या मतदाताओं को, आप बेहतर समझ सकते हैं। खैर है, खैर इस वीडियो में फलौदी के सट्टा बाजार से चला सिलसिला, जहां पर महारानी का बोलबाला है और दिल्ली में बैठी महारानी जयपुर में मजबूर भाजपा का संगठन, भाजपा के पदाधिकारी, भाजपा की लीडरशिप, इन तीनों को जोड़िए तो क्या ये नजर नहीं आता है कि वसुंधरा को नकारने में, वसुंधरा के नाम को खारिज करने में BJP की सेंट्रल लीडरशिप पहली बार खौफजदा नजर आ रही है, डरी हुई है, घबराई हुई है, सहमी हुई है कि 25 में 25 का खेल न बिगड़ जाए, मुख्यमंत्री बनाने के चक्कर में प्रधानमंत्री वाला और प्रधानमंत्री पद पर हैट्रिक वाला सपना न टूट जाए और उस सपने के टूटने का जो कुरुक्षेत्र बने, जो रणभूमि बने, वो राजस्थान और मध्य प्रदेश न बन जाए। इस संकट पर हमारी नजर है, लेकिन सट्टा बाजार पर भी नजर आप रखिए किसका भाव गिरता है और किसका उठता है और फाइनली कौन पूरे भाव के साथ जाता है और मुख्यमंत्री पद की शपथ लेता है। फिलहाल इस वीडियो में दीजिए इजाजत, देखते रहिए आप News Launcher. पर्दे के पीछे की खबरों, सच्ची खबरों और सवाल पूछने वाली पत्रकारिता के लिए News Launcher को सब्सक्राइब कीजिए, हमारे वीडियो को लाइक और शेयर कीजिए। नमस्कार।